पैटरन और पैरिंग स्कीम नाइन्थ क्लास के कंप्यूटर के पेपर की करने जाए हैं तो कंप्यूटर की जो नाइन्थ क्लास का पेपर है वो टोटल 50 मार्क्स का होता है और आपके पास टाइम टू हार्ड सोते हैं पेपर दो पार्ट्स पर मुश्तमील होता है, हमेशा कितना objective paper और subjective paper पर, objective paper में इसमें MCQs जो हैं वो 10 होते हैं, वैसे normally science subjects में 12 MCQs होते हैं, बगर इसमें 10 MCQs होते हैं, जो आपने 15 मिन में करना होते हैं, scheme कुछ इस तरह हैं कि chapter 1 से 1 MCQs, chapter 2 से 2 MCQs, chapter 3 से 1 MCQs, chapter 4 से 2, chapter 5 से 1, chapter 6 से 1, 7 से 1 और 8 से भी 1 एक तो यह objective paper है, 15 मिन में आपने इसको return करना है, उसके बाद आपके पास 1 गेंटे 45 मिन का subjective paper होते हैं, जिसके आगे फर्दर दो पार्ट होते हैं, पार्ट वन short question पर मुझत मिल होता है, 24 marks का होता है, और पार्ट वो long question का होता है, जिसके 16 marks का होता है, short question देखते हैं, पार्ट वन में कौन से हैं, part 1 के अंदर 3 set होते हैं short questions के question number 2 का अंदर 6 questions होते हैं short questions और question number 3 के अंदर भी 6 short questions होते हैं और question number 4 के अंदर भी 6 short questions होते हैं 6 में से आपने 4-4 करने होते हैं यानि इन 3 questions में से 6-6 का जो set हैं उसमें से आपने 4-4 करने हैं देखते हैं pairing scheme Q2 के अंदर जो 6 सुवाल आएंगे वो चप्टर 1 से 2 short question होगे और चप्टर 2 से 4 short question होगे इसी तरह Q3 short question को देखते है इसके अंदर चप्टर 3 से 1 short question चप्टर 4 से 3 short question और चप्टर 5 से 2 short question इसके बाद Q4 देखते है Q4 के अंदर चप्टर 6 से 2 short question चप्टर 7 से 2 short question और चप्टर 8 से भी 2 short question तो इस तरह करके यह आपके पास टोटल 24 सुवाल होते हैं जिसमें आपने जोगा है इस तरह आपके पास यह 3 set हो जाएंगे 6-6 short question के और आपने हर set में से 4-4 short question करने है टोटल मार्क्स 24 होते हैं इसके बाद आते हैं हमारे पास long question long question तीन होते हैं question 5, question 6 और question 7 के नाम से question 5 chapter 1 से पहला long question दूसरा long question chapter 3 से और तीसरा long question chapter 5 से हर long question का 8 marks का होता है हर long question 8 marks का होता है और इसमें आपके पास choice होती है 3 long question है आपने इसमें से कोई से 2 करने होते हैं तो इस तरह करके यह 16 marks का अपना long question वाला अब बन जाता है जी व्योस तो यह थी pairing scheme I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी informative होगी शेयर करें हमारे चैनल को और like, share, subscribe करना मत बुलिएगा थैंक्यू, अलाफेज